नमस्कार दोस्तों, आज हम तारबूज के मिल्क शेक बनाने वाले हैं। इसे हम स्मूदी भी कह सकते हैं। यह मिनटों में बनके तैयार हो जाता है। गर्मी में इसे पीकर हम तरोताज़ा महसूस कर सकते हैं और इसे पीकर अगर हम घर से बाहर निकलते हैं तो लू लगने का खतरा कम रहता है। जो बच्चे दूध पीने में आनाकानी करते हो, उसे आप इस तरह बना के दें, बच्चे मांग मांग के पिएँगे। तो हम चलते हैं वीडियो की तरफ़। एक बाउल में तारबूज के टुकड़े हैं, उसी साइज़ के दूसरे बाउल में हमने दूध लिया है। यहाँ पिस्ता है, पिस्ता 12 से 15 पीस है और तारबूज के छोटे छोटे टुकड़े हैं जिसका हमने बीज निकाल लिया है। मलाई एक से दो चम्मच है, मलाई ताज़ी होनी चाहिए, आज की फ्रेश ताज़ी मलाई होनी चाहिए। चीनी दो से तीन चम्मच है, साथ में रूह अफ़ज़ा शरबत भी है। मलाई, तारबूज के छोटे टुकड़े, पिस्ता और रूह अफ़ज़ा, यह चार, अगर आप इन चारों को छोड़ना चाहें तो छोड़ सकते हैं, यह चार ऑप्शनल है। अब हम तारबूज को ब्लेंड करेंगे। ब्लेंड करने के लिए या तो हम ब्लेंडर जार ले सकते हैं या हैंड ब्लेंडर ले सकते हैं, या हम हैंड ब्लेंडर से ब्लेंड करेंगे। इसके लिए हमें गहरा बर्तन चाहिए होगा। यहाँ हम जग ले रहे हैं और जग में हम तारबूज को डाल देंगे। हैंड ब्लेंडर से ब्लेंड करने से यह होता है कि इसके बीज पीसते नहीं है। अगर आप ब्लेंडर जार में पीस रही हैं तो हल्का चलाएँ, उतना ही चलाएँ जितने, जितना में तारबूज पीस जाए, ज़्यादा ना चलाना है। तारबूज ब्लेंड करने का एक और तरीका है, तारबूज के ऊपरी हिस्से को हम काट लेते हैं। जब हम बाज़ार से ख़रीदते हैं तो तारबूज चेक करते हैं, उसको ऊपर से काट के हम देखते हैं, उसी तरह काट लेना है, उसमें हैंड ब्लेंडर चलाना है जिससे उसका रस निकल आएगा, या फिर हम चम्मच घुमा घुमा के उसके रस को निकाल सकते हैं। अगर हमें ज़्यादा मात्रा में बनाना हो तो हम ऐसा कर सकते हैं। या हमारा तारबूज पीस गया है, अब हम इसे दाब दाब के छान लेंगे। देखिए इसके पल्प को हम निकाल लेंगे। यहाँ देखिए इसके बीज टूटे नहीं हैं, क्रश नहीं हुए हैं। अब हम उसी जग में इस रस को डाल देंगे। तारबूज के मिल्क शेक बनाने का आसान तरीका है कि तारबूज के रस में हम दूध डाल के, चीनी डाल के, मिला के तैयार करते हैं। मगर यहाँ हम सुपर मिल्क शेक बनाने वाले हैं तो यहाँ हम सभी सामग्री डालेंगे। यहाँ हमने चिल्ड मिल्क लिया है। अगर आपकी दूध चिल्ड ना हो तो आप इसमें आइस क्यूब भी डाल सकते हैं, मगर मैं यहाँ आइस क्यूब नहीं डालूँगी। आइस क्यूब डालने से यह पतला हो जाता है। अब हम यहाँ चीनी डालेंगे। चीनी तारबूज के मिठास और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। यहाँ हम लगभग तीन चम्मच चीनी डाल रहे हैं। अब हम मलाई डालेंगे। मलाई फ्रेश ही होनी चाहिए। अगर फ्रेश मलाई नहीं है तो इसे हम छोड़ सकते हैं। अब हम डालेंगे पिस्ता। अगर पिस्ता ना हो तो हम कागजी बादाम भी डाल सकते हैं। उसे छील के या कुछ देर पहले पानी में फूलने दे दें या फिर चाकू से छील के उसे हम पिस्ता की जगह डाल सकते हैं। अब हम ब्लेंड करेंगे। ब्लेंड हमें अच्छी तरह करना है, जिससे झाग तो होगा ही और पिस्ता इसमें अच्छी तरह बारीक होके घुल जाएगा। पिस्ता जितना इसमें घुलेगा बारीक होके उतना ही इस शेक, मिल्क शेक का टेस्ट अच्छा आएगा। अब हम डालेंगे रूह अफ़ज़ा। रूह अफ़ज़ा अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकती हैं। यहाँ हम एक चम्मच रूह अफ़ज़ा डाल रहे हैं। इसे हम फिर से ब्लेंड कर लेंगे।
यह मिल्क शेक बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही जायकेदार होता है। आप इसे ज़रूर घर में एक बार ट्राई करें। हमारा मिल्क शेक तैयार है, अब हम सर्व करते हैं। सर्व करने के लिए यहाँ हम दो गिलास ले रहे हैं। इससे हम थोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं रूह अफ़ज़ा से। अब हम इसमें डालेंगे हम अपना तारबूज का मिल्क शेक। मिल्क शेक हमारा तीन गिलास तैयार हुआ है। यहाँ मैं दो गिलास में दिखा रही हूँ।
यह जायकेदार मिल्क शेक ठंडक देता है, तसल्ली देता है। इसे आप खुद पिएँ, दोस्तों को पिलाएँ और तारीफ़ें बटोरें। अब हम तारबूज के छोटे छोटे टुकड़े इसमें डाल देंगे। जो मुँह में आता है तो काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ हम पिस्ता को छोटे छोटे टुकड़े में कट करके इसके ऊपर से डाल सकते हैं।